हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों को इस चैनल पर दोबारा स्वागत है। ये Nalanda Open University की official website है। जो लोग Nalanda Open University में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। इस वीडियो में आपको तमाम जानकारी दी जाएगी। इसके बावजूद कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, आपकी डाउट को क्लियर किया जाएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह का अपडेट आपको टाइम टू टाइम दिया जा सके। पहले हम लोग इसके नोटिफिकेशन के बारे में पूरी तरह से डिस्कस करेंगे, इसके बाद रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को देखेंगे। तो चलिए देख लेते हैं पहले नोटिफिकेशन में क्या क्या इंपॉर्टेंट है, क्या क्या course जो है ऑफर किया गया है, कब तक आपको फॉर्म को कंप्लीटली जो है सबमिट कर देना है, क्या फी है, क्या क्या जो है आपको आ, course में जो है डॉक्यूमेंट्स चाहिए एडमिशन लेते वक्त, तमाम जानकारी आपको जो है इसमें शेयर किया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Nalanda Open University UG and PG admission online form 2020-21, जो इसका डेट है एप्लीकेशन स्टार्ट का वो है 6/8/2020 और आप कंप्लीटली जो है 30/9/2020 से पहले पूरा कर सकते हैं। एप्लीकेशन फी पाँच सौ रुपया है। आप इसको जो है डिमांड ड्राफ्ट या एसबीआई कलेक्ट के द्वारा जो है पेमेंट कर सकते हैं। कुछ education क्वालिफिकेशन है, जो लोग अंडर ग्रेजुएट में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए जो है ट्वेल्थ पास या अपेयरिंग होना जरूरी है। जो लोग पोस्ट ग्रेजुएट में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए ग्रेजुएशन पास होना जरूरी है। BCA में जो लोग एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए इंटरमीडिएट विथ मैथ और IA with certificate in computing होना जरूरी है। जो लोग MCA में एडमिशन लेना चाहते हैं वो BCA या बीएससी कंप्यूटर साइंस और bachelor degree with mathematics as a subject होना जरूरी है। इंटरमीडिएट वाले आ, इनके लिए जो है मैट्रिकुलेशन इंपॉर्टेंट है और सर्टिफिकेट course में जो एडमिशन लेना चाहते हैं वो मैट्रिक और intermediate as a per requirement of each program, जिस तरह से प्रोग्राम का रिक्वायरमेंट होगा, प्रोग्राम में जो एडमिशन लेंगे जिस तरह से उसमें जो डॉक्यूमेंट्स की यानी जो सर्टिफिकेट की रिक्वायर होगी उस तरह से आपको जो है इसको फुलफिल करना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, इसका जो इम्पोर्टेंट और जो नोटिफिकेशन है, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए, किस तरह से जो है आपको जो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया जब आप करेंगे तो उसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो चीज़ें देख लेते हैं। ये Online admission procedure, ठीक है, आपको इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां से भी जो है Online Registration की जो प्रक्रिया है पूरा कर सकते हैं, यानी आप अपना रजिस्ट्रेशन वहां से कर सकते हैं। तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा।
आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करते वक्त एक यूज़र नेम और पासवर्ड को चूज करना है। इसके बाद आपको ओटीपी आएगा, उससे आपको वेरिफिकेशन होने के बाद नेक्स्ट जो है आपका एप्लीकेशन शुरू हो जाएगा, जो आपको मेन जो एप्लीकेशन होंगे भरने होंगे। ठीक है, इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है, आपको कैंडिडेट का जो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होना चाहिए वो मैक्सिमम साइज 50 के बी और सिग्नेचर इंग्लिश और हिंदी दोनों जरूरी है, याद रखिएगा, दोनों आपको ये 30 के बी का होना जरूरी है। कॉपी ऑफ मार्कशीट 100 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जो आपका मार्कशीट का कॉपी होगा वो 100 के बी का होना चाहिए। ये आपका साइज इंपॉर्टेंट है। आप रजिस्ट्रेशन करने से पहले जो है आप इसकी पूरी साइज को जो है व्यवस्थित कर लीजिएगा। इसके बाद देखिए इसमें जो है आपका जो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ है आपका साफ होना चाहिए, पूरी क्लियरिटी के साथ दिखना चाहिए। सिग्नेचर हिंदी और इंग्लिश में होना चाहिए। और सेल देखिए जो डॉक्यूमेंट्स होगी वो self attested copy of qualifying exam, जो एग्जामिनेशन है मार्कशीट वो जरूरी है। यानी कि आपको जो आ, इसमें देखिए लिखा गया है clearly scan your original marksheet for uploading, scan of xerox या photo copy of marksheet will not be accepted. तो ओरिजिनल जो होगा आपका इसमें स्कैन करना है, सेल्फ अटेस्टेड करना है। ठीक है, इसके बाद देखिए आप जो लिंक दिया गया है वहाँ को वहाँ पर आप जाके विजिट करिए और आप जो है रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को पूरा करिए। तो चलिए रजिस्ट्रेशन किस तरह से आपको पूरा करना है देख लेते हैं। देखिए हम लोग फिर से Nalanda Open University की official website पे आ चुके हैं। सबसे पहले आपको जो है नीचे की तरफ जाने हैं। नीचे की तरफ जैसे ही आप जाइएगा यहाँ पे देखिए click here to apply for online admission session 2020-21, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे ये पेज खुलेगा। खुलने के बाद जो है आपको रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरा करने से पहले कुछ यहाँ पे इंफॉर्मेशन दिया गया है। तो थोड़ा सा लेट से खुल रहा है, नेट स्लो है, तो थोड़ा वेट कर लीजिए। यहाँ पे आप क्लिक जैसे करेंगे, ये जैसे क्लिक करने के बाद देखिए एक पेज खुलता है, admission advertisement 2020, online admission procedure, programme and fee details for session 2020-21 और list of study centre of Nalanda university. ये सारा इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दिया गया है। इसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए यहाँ से भी आप प्राप्त कर सकते हैं। न्यू एडमिशन लेने के लिए आपको जो है आपको न्यू एडमिशन पे क्लिक कर देना है। जैसे न्यू एडमिशन पे आप क्लिक करेंगे इस तरह से आपका एक पेज खुलेगा। यहाँ पे आप जो है इंस्ट्रक्शन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप न्यू एप्लीकेंट हैं तो यहाँ पे new applicant create a new account पे क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे आप क्लिक कर देंगे इस तरह से एक पेज खुलेगा। यहाँ पे आपको पूरी जो है आ, कुछ डिटेल्स दिए गए हैं, आप पढ़ लीजिए। पढ़ने के बाद जो हम लोग पीछे में डिस्कस किए हैं वही सारा इन्फॉर्मेशन है। और नीचे की तरफ आपको जाना है। जैसे आप नीचे की तरफ जाएंगे, यहाँ पे I have read the instruction पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे, आ, नेट थोड़ा सा स्लो है तो क्लिक नहीं हो पा रहा है, थोड़ा वेट कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद इस तरह से एक पेज खुलता है। यहाँ पे आपको जो है अब रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया मतलब शुरू हो जाता है। यहाँ पे आपको applicant name Roman script as a per matriculation certification, जिस तरह आपका नाम जो मैट्रिक सर्टिफिकेट में लिखा गया है उस तरह से आपको वही सेम जो है आपको यहाँ पे फुलफिल करना है। इसके बाद applicant name in Devanagari script, यानी हिंदी में भी आपको लिखने हैं। डेट ऑफ बर्थ जो है आपका डे मंथ ईयर। इसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट स्टडी सेंटर, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको पूरा जो आप जहाँ पे आप अपना स्टडी सेंटर चूज करना चाहते हैं, आप अपना जो सुविधा के अनुसार है चूज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको course को सिलेक्ट करना है। इसके बाद ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर डाल के जो है आपको यहाँ पे फिर है लॉगिन पासवर्ड के लिए यहाँ पे यहाँ पे आपको एक पासवर्ड, इसके बाद कंफर्म पासवर्ड, इसके बाद यहाँ पे कैप्चर नंबर डाल के रजिस्ट्रेशन कर लेना है। देखिए आगे का जो एप्लीकेशन खुलेगा, इसके बाद आप जो रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो नेक्स्ट पेज खुलेगा, लॉगिन करिएगा तो इसके बाद आपको पूरी डिटेल्स वहाँ पे फोटो, डॉक्यूमेंट्स, सिग्नेचर, सारे चीज़ें स्कैन भी करने हैं। और इसके बाद लास्ट में आपको पेमेंट करना है। देखिए आपको फॉर्म फिलअप करते वक्त कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो।